36 गार राज्य के जीला जांजगीर चांपा विकास खंड अकलतरा ग्राम रोगदा में खड़ा हूँ यहां विस्थापन का मुद्दा बहुत ज्वलन्त मुद्दा है यह दे बेचूंगा तो 50 लाक रुपे प्रती एकार पक्री नोक्री और संपोर्न अमोल भूत्स विधाएं और द्योग्युक निती के तहट दिया जाएगा तब देचूंगा लेकिन मेरा इसका निजाकरन नहीं किया गया इसके बाद मेरा बिना सहमती के जबरन मेरे जमिन को 23-12-2010 को अधिक रहन कर लिये मैं मौजा के लिए इनके पास कई बर आविदन किया थाना में आविदन किया प्रसाधान के पास आविदन किया तसलदार के पास आविदन किया इसके बाद भी ए लोग कोई ध्यान नहीं दिये हैं मैं बिल्कुल भूखे मर रहा हूँ, परवार बिल्कुल दैनी स्थिती में है, किसी भी प्रकार का मैं प्रसाधन जुटाने में असमर्थ हूँ। मेरे जार को 15-20 फिट मिट्टी से जबरन डोजा डंफर से पाट दिये हैं, 20-25 फिट मिट्टी से ख़दाई कर दिये हैं, फसल को पूरा छटी गस्त कर दिये हैं, मैं बिल्कुल फसल पारने से असमर्थ हूँ। उनरवास का कोई ब्योस्था किया है? कोई ब्योस्था नहीं किया गया अक उनरवास वगयरा का, मेरे गाउं के अनुसुचित जाती, अनुसुचित जन जाती, कि आदिवास्यों के जमिन को खरिद लिये हैं, इनको पक्की नखरिद देंगे कहके, पूरा स्वासन दिये हैं, कि हम इनको पूरा बेनी फिट देंगे, सॉलेस्यम देंगे, अतरिक च्छती पूर्ति देंगे, जार का पैसा देंगे, लेकिन किसी को इन लोगों ने का का थे जार वगयरा का पैसा नहीं दिया है, नहीं उचित मौजा दिया गया है। से प्रभावित बिस्थापित परिवार जो हैं, धानदास जी, जिन्होंने काफी दिनों से अपने जमीन के मौजा को लेकर संघर्स कर रहे थे, और कर रहे हैं, अभी तक उनको उचित मौजा नहीं दिया गया है, जिसके वज़ा से वो दर-दर के भटक रहे हैं। और मैं आप सभी से अपील करना चाहता हूँ कि जांजगीर चापा जिला कलेक्टर को फोन करें और ज्यादा से ज्यादा लोग दबाव बनाए ताकि उसको उचित मौजा मिल जाए। जिला कलेक्टर का नंबर है 9425282335 मैं गुड़ू लहरे जांजगीर चापा इंडिया अनहट के लिए।